Hello everyone, it's me Rupal and welcome back to my channel अक्सर आपने ये सुना होगा कि कोई दुबई, अबुदाबी या गल्फ कंट्री में ट्राइवल करता हो तो उसे घर वाले या रिलेटिव जरूर कहते हैं कि भई सोने का कुछ खरीद के लाना ऐसा क्यों होता है, क्या गल्फ में सच में सोना सस्ता होता है, होता है तो क्यों होता है, making charges क्या होते है, designs कैसा होता है इन सभी सावालों के जवाब मैं आज के ब्लॉग में कवर करने वाली हूँ, इसलिए मैं आ गई हूँ दोहा के सबसे बड़े गोल्ड मार्केट में Welcome to Gold Sukh Qatar. The Gold Sukh is located in downtown Doha next to the Central Bus Station and AI Fardan Plaza. It is also very close to the Sukh Waqif, which is one of the most famous markets in Doha. यहां 40 से भी ज़्यादा Shops है और अगर आपको Sukh Alive देखना है, then you must visit in evening. इस मार्केट का टाइमिंग है 9 a.m. to 10 p.m. except on Friday. Friday को यह 4 o'clock को open होता है. You will find everything in Gold Sukh like imported bangles, heavy chains, rings, bracelets, necklaces and many more things. यह एक perfect place है to satisfy your cravings for gold jewelry. यहां आपको बहुत ही beautiful jewelry मिलती है at affordable price, जो कि आपको कहीं नहीं मिलेगी. White gold, platinum and silver jewelry के options भी यहां पे available है. यहां Arabic, Turkish, Beharani, Omani and Indian यह सारे ही country की jewelry भी मिलती है. हर एक के making charges भी different होते हैं. और अगर कारेट की बात करें तो 18 and 22 कारेट की jewelry यहां जादा देखने को मिलती है. यहां यहां पूर कारेट की मिलेगी है. यहां निकलेस इसकी बहुत ही जादा वराइटी है mostly वो 18 कारेट में है क्योंकि 18 कारेट हार होता है और उसका फिनिश बहुत ही खुबसूरत होता है ऐसी कोई चीज नहीं है जो आपको गोल्ड सुप में नहीं मिलेगी यहां हर तरीके की डिजाइन्स आपको मिल जाते है अब मैं यह शॉप विजिट करने वाली हूँ कनोज UK देखते इसके डिजाइन्स कैसे हैं और यहां पर क्या प्राइस है गोल्ड के जो भी रेटे वो यहां डिस्पले किये गए है और वही एप्लिकेबल भी होते है आज का 22 कारेट का पर 10 ग्राम रेट है 2075.2 कतारी रियाल मिन्स 46,175 रूपीज और आज के दिन 22 कारेट का इंडिया में रेट है 53,740 रूपीज टोटल डिफरेंस है 7,565 रूपीज का इसा क्यों है क्योंकि यहां पर कोई टैक्स नहीं देना पड़ता है यहां के हर एक डिजाइन में हॉल मार्किंग की गई है और यहां की जो गवर्मेंट है वो काफी स्ट्रिक्ट है इस मामले में सो वो आते रहते हैं और चेक करते रहते हैं सो प्यूरिटी इस गैरेंटेड लुक अट इस डिजाइन सो ब्यूटिफुल और कुछ ट्रेडिशनल ज्वेलरी आइटम में आटिफिशल स्टोन्स भी इन्होंने यूज किया है उसकी प्राइस सेपरेटली मेंशन की होती है अगेन इनके पास हर कंट्री के ज्वेलरी अवेलेबल है और मेकिंग चार्जस आप निगोशियेट भी कर सकते है तो आपको बेस्ट प्राइस मिल जाता है अब यह डिजाइन तो बहुत ही अमेजिंग है इसमें 24 कारट के बिस्केट्स है वही लगाए हुए तो यह बहुत ही यूनीक ज्वेलरी है इनके बहरेनी कलेक्शन्स भी बहुत ही जादा अमेज है इसकी कॉस्ट है 68,600 कतारी रियाल अब यह जो है इनका स्पेशल वेडिंग कलेक्शन है यह डाइमन सेट है जो बहुत ही अमेजिंग है और यह मैंने खुद पे ट्राइ करके भी देखा जो बहुत ही खुबसूरत लग रहा था यह जो है यह ट्रेडिशनल कतारी वेडिं ज्वेलरी है और यह बहुत ही अमेजिंग लुक दे रहा था वेदर यू वांट तो बाइ गोल्ड और नॉट इस प्लेस इस प्लेस इस ट्रीट आइमस्ट सेवी चेंज भी अवेलेबल है और यह कस्टमाइज भी करके देते है ऐस पर आवर रिक्वार्मेंट्स यह है 100 ग् वैसे पर्ल के लिए भी कतार बहुत जादा फेमस है क्योंकि इनका पहले बिजनेस वही था बट अब कतारी पर्ल्स बहुत रेरली मिलते हैं और लगेली मुझे यह शौप में ओरीजनल कतारी पर्ल मिल गया है यह ओरीजनल कतारी पर्ल्स है जो रेरली अभी मिलते हैं और इस सेट की प्राइज है 30,000 कतारी रियाल येस 30,000 कतारी रियाल मिन्स 6,60,000 रुपीज और एक चीज जो गोल्सुक में पॉपिलर है वो है पेंडेंट्स विद पर्सन्स नेम इन अरेबिक और इन एनी लैंगव होते हैं क्योंकि यहां का गॉल्ड प्यॉर होता है डिजाइन अमेजिंग होते हैं टैक्स नहीं देना पड़ता और पूरी दुनिया में गोल्ड का रेट सबसे बेस्ट आपको गल्फ में ही मिलता है और कहीं नहीं मिलता आज के लिए बस इतना ही सी यू in next vlog and do like share and subscribe to my channel